जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मुक्तक सिंह राठौड़ और आज हम पढ़ना शुरू करेंगे Indian history for NDA batch. So let's dive straight into it. History पढ़ना शुरू करने से पहले हम हिस्ट्री के बारे में कुछ बुनियादी बातें समझेंगे, जैसे कि हिस्ट्री क्या है, दूसरा किसे फादर ऑफ हिस्ट्री कहा जाता है और क्यों कहा जाता है, और तीसरी बात what is the significance of studying history. तो सबसे पहले बात करते हैं हिस्ट्री क्या है। हिस्ट्री एक ग्रीक वर्ड हिस्टोरिया से डेराइव्ड है, जिसका मीनिंग होता है इंक्वायरी या फिर रिसर्च। जब हम ह्यूमंस के पास्ट की इवेंट्स को इंक्वायर करते हैं या उनको रिसर्च करते हैं, उनकी स्टडी करते हैं, उसी को हम हिस्ट्री कहते हैं। दूसरी बात आती है हिस्ट्री का फादर किसे कहा जाता है। मॉडर्न स्कॉलर्स ने हिस्ट्री का फादर किसे कहा है? तो मॉडर्न स्कॉलर्स ने हिस्ट्री का फादर हीरोडोटस को कहा है, जो कि एक ग्रीक स्कॉलर थे, ग्रीक जियोग्राफिक जियोग्राफर थे और एक ग्रीक हिस्टोरियन थे। आखिर इन्हें हिस्ट्री का फादर क्यों कहा गया है? आप और हम जो हिस्ट्री पढ़ते हैं, जिस तरह से पढ़ते हैं, किताबें होती है, डॉक्यूमेंट्स होती है, सिलसिलेवार हिस्ट्री लिखी हुई होती है, इस तरह का सिस्टमैटिक और organised form of study of history, इसकी शुरुआत हीरोडोटस ने करी थी और इसीलिए मॉडर्न स्कॉलर्स ने इन्हें फादर ऑफ हिस्ट्री कहा है। और फिर तीसरा, last but not the least, कि हम हिस्ट्री क्यों पढ़ें। हिस्ट्री एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, खास तौर पे जो लोग नेशनल डिफेंस एकेडमी की तैयारी कर रहे हैं वो आगे जाके मिलिट्री लीडर्स बनेंगे, मिलिट्री ऑफिसर्स बनेंगे। उनके लिए इस दुनिया को जानना समझना बहुत ज़रूरी होगा और इस दुनिया को बेहतर तरीके से जानने समझने के लिए ये ज़रूरी होगा कि वो दुनिया के पास्ट को बेहतर तरीके से जाने और समझे, और इसीलिए हिस्ट्री का बड़ा इंपॉर्टेंस हो जाता है। साथ ही साथ हिस्ट्री हमें ये बताती है कि हमने पास्ट में क्या मिस्टेक्स करी थी जिनको अब हमें रिपीट नहीं करना है, और पास्ट में वो क्या ग्लोरियस मोमेंट्स थे हमारे जिनको हमें डेफिनेटली रिपीट करना है। और इसीलिए हिस्ट्री को ना सिर्फ नेशनल डिफेंस एकेडमी एग्जाम के सिलेबस में इंक्लूड किया गया है, बल्कि नेशनल डिफेंस एकेडमी के कोर्सेज में भी हिस्ट्री को एक कंपलसरी सब्जेक्ट के तौर पे रखा गया है। जब हम इंडियन हिस्ट्री पढ़ना शुरू करते हैं तो हम ये पाते हैं कि इंडियन हिस्ट्री बहुत बड़ी हिस्ट्री है, लगभग 5000 साल की ये हिस्ट्री है और इतनी लंबी हिस्ट्री को कई पार्ट्स में क्लासिफाई किया गया है। आइए हम देखते हैं कि किन किन पार्ट्स में इसको क्लासिफाई किया गया है और ये क्लासिफिकेशन किस बेसिस पे किया गया है। सबसे पहले बात करते हैं Pre-History, दूसरा प्रोटो, तीसरा एंशिएंट, चौथा मेडाइवल और पांचवा मॉडर्न।
हिस्ट्री का प्राइमरी क्लासिफिकेशन ये है। अब ये क्लासिफिकेशन किस बेसिस पे हुआ है? दो आधार हैं जिनके बेसिस पे क्लासिफिकेशन हुआ है। एक तो टाइमलाइन है कि जो जितना पुराना है वो उतना पहला है, और एक टाइमलाइन के बेसिस पे क्लासिफिकेशन है। लेकिन उससे बड़ी बात है एक दूसरा बेसिस जिसके आधार पर एक क्लासिफिकेशन किया गया है, वो है सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन। देखिए, आप और हम जब हिस्ट्री पढ़ते हैं तो अपने मन से कोई कहानी नहीं बना सकते, तो हमें कैसे पता चलेगा कि हजारों साल पहले क्या हुआ था? यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट सोर्सेज आते हैं जो सोर्सेज हमें मदद करते हैं उस दौर के बारे में जानने की, और इन्हीं सोर्सेज की अवेलेबिलिटी के आधार पे हिस्ट्री को क्लासिफाई किया गया है। इसको और आगे समझाने से पहले मैं एक पॉइंट आपको समझाना चाहूंगा कि आखिर हिस्ट्री को जानने के क्या-क्या सोर्सेज हो सकते हैं। मॉर्टल रिमेन्स यानी कि मृतक अवशेष, मटीरियल रिमेन्स यानी कि भौतिक अवशेष, लिटरेचर्स यानी कि ग्रंथ, आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स यानी कि पुरातात्विक अवशेष, साथ ही साथ इंस्क्रिप्शंस, फोकलोर्स, फोकटेल्स और रीसेंट टाइम्स में वीडियोग्राफिक और फोटोग्राफिक एविडेंसेस। इन सारे एविडेंसेस के बेसिस पे जो इंफॉर्मेशन हमको मिलती है उसी इंफॉर्मेशन के एनालिसिस से और कंक्लूड किया जाता है कि आखिर हमारी हिस्ट्री क्या रही थी। तो आइए हम देखते हैं कि किस तरह से अलग-अलग पार्ट्स, अलग-अलग क्लासिफाइड पार्ट्स को किस बेसिस पे क्लासिफाई किया गया है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम Pre-History की। Pre-History इंडियन हिस्ट्री का वो फेज है जो इवॉल्विंग फेज है ह्यूमन हिस्ट्री का, जहां से ह्यूमन हिस्ट्री की शुरुआत हुई थी, जो लगभग 5 लाख इयर्स BC से लेके 10,000 इयर्स BC तक चलता है। और इस फेज में हमें ज्यादा जानकारी अवेलेबल नहीं थी क्योंकि इंसान इवॉल्व हो रहा था, वो सिविलाइज्ड नहीं हुआ था। इसीलिए जो लिमिटेड इंफॉर्मेशन है हमारे पास जिसके थ्रू हमें इस हिस्ट्री के बारे में पता चलता है वो है मॉर्टल रिमेन्स और मटीरियल रिमेन्स। मॉर्टल रिमेन्स जैसे कि मैंने बोला था आपको मृतक अवशेष, और मटीरियल रिमेन्स यानी कि भौतिक अवशेष। ये वो फेज है जैसे कि मैंने कहा 5 लाख इयर्स BC से लेके 10,000 इयर्स BC के बीच का ये वो फेज है जब अर्ली मैन इवॉल्व हो रहा था मॉडर्न ह्यूमन बींग्स, और इस प्रोसेस में उसने किसी तरह के कोई बड़े डेवलपमेंट्स नहीं किए थे, और इसीलिए हमारे पास ना लिटरेचर्स अवेलेबल है, ना आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स अवेलेबल है, ना फोकलोर फोकटेल्स हैं, ना ही किसी तरह के कोई और एविडेंसेस हैं। ऐसे में उस, उस दौर के इंसान की जानकारी के लिए सिर्फ उसके मॉर्टल रिमेन्स यानी कि उनके स्केलेटल रिमेन्स और उनके द्वारा यूज किए गए टूल्स और वेपन्स के रिमेन्स ही एक जरिया रह जाते हैं जानने का, और उनके आधार पर जो थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन हमको मिल पाती है उसी से हमने अपनी Pre-History को जाना। इसीलिए एक बहुत लंबा टाइम स्पैन होने के बाद भी ये पूरी हिस्ट्री का सबसे छोटा चैप्टर होता है क्योंकि इंफॉर्मेशन बहुत कम है।
दूसरा आता है proto historic period. Proto historic period जिसे आद्य ऐतिहासिक काल भी कहते हैं, ये एक ट्रांजिशनल फेज है जहां पर Pre-History का अनसिविलाइज्ड मैन सिविलाइज होते होते एंशिएंट टाइम्स की तरफ जा रहा था। तो ancient history और Pre-History के बीच में ये एक ट्रांजिशनल फेज है। यहां पर भी हमें मटेरियल और मॉर्टल रिमेन्स बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स रहते हैं जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, लेकिन साथ ही साथ एक नया सोर्स यहाँ पर ऐड होता है जिसको हम आर्कियोलॉजिकल सोर्स कहते हैं, यानी कि पुरातात्विक अवशेष। बाय दिस टाइम इंसान सिविलाइज्ड हो चुका था और थोड़ा मॉडर्नाइज हो चुका था, और इसीलिए उसने कई तरीके के कंस्ट्रक्शंस करना शुरू कर दिए थे, और इन्हीं कंस्ट्रक्शंस के कुछ रिमेन्स आज तक मौजूद हैं जो हमें उस वक्त के इंसान के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। और क्योंकि एक सोर्स ऐड हो गया है यहाँ पे, इसीलिए प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड की इंफॉर्मेशन प्री हिस्टोरिक पीरियड के मुकाबले थोड़ी ज़्यादा अवेलेबल होती है। और फिर आता है ancient history, मेडाइवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री। ये एक ऐसा दौर था जब इंसान काफ़ी मॉडर्नाइज हो चुका था, इवॉल्व हो चुका था as compare to pre historic period. तो उसके पास में बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो आज हमारे लिए एविडेंसेस बन जाती है, जैसे कि स्क्रिप्ट डेवलप हो चुकी थी तो हमारे पास लिटरेचर्स अवेलेबल हो गए, साथ ही साथ कंस्ट्रक्शन के मामले में वो और बेहतर हो गया, जिससे कि आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स हमारे पास और ज़्यादा आने लग गए और बेहतर आने लग गए और ज़्यादा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाले आने लग गए। और फिर एक नया पार्ट ऐड होता है जो आप देख रहे हो, numismatics. Numismatics is a branch of study of coins. जी हाँ, सिक्के। जब करेंसी एग्जिस्टेंस में आई तो तरह तरह के सिक्के एंशिएंट इंडिया में और मेडाइवल इंडिया में प्रचलन में आए, प्रैक्टिस में आए, और इन सिक्कों के बेसिस पे हमको काफ़ी इंफॉर्मेशन हासिल होती है। अब आप सोचोगे सिक्कों के बेसिस पे कैसे इंफॉर्मेशन हासिल होती है। एक सिक्का किस मेटल का बना है वो उस वक्त के रूलर की इकोनॉमिकल कंडीशन बताता है। एक सिक्के के ऊपर रूलर का क्या टाइटल लिखा है ये उसके अचीवमेंट्स के बारे में बताता है। एक सिक्के के ऊपर रूलर का क्या टाइम लाइन लिखा है ये उस रूलर के किस दौर में रूल कर रहा है उसकी इंफॉर्मेशन देता था। तो एक छोटा सा सिक्का बहुत सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है हिस्ट्री के किसी एक फेज के बारे में, इसीलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट ब्रांच बन गया ये और इतिहास का एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स बन गया। और फिर एक इंपॉर्टेंट सोर्स आता है जो मेडाइवल और ancient history में कॉमन है, वो है फोकलोर्स और फोकटेल्स। इंडिया का कल्चर कुछ इस तरह से रहा है कि यहाँ पे इतिहास डॉक्यूमेंट नहीं होता था। एंशिएंट टाइम्स में या एंशिएंट से भी पहले के वक्त में कहानियों की तरह इतिहास आगे बढ़ता था, चाहे रामायण हो या महाभारत हो या फिर वैदिक लिटरेचर्स हो, ये सारी लिटरेचर्स लंबे समय तक जनरेशन आफ्टर जनरेशन बोल बोल कर पास किए जाते रहे। और इसीलिए भारत के कल्चर में फोकलोर्स और फोकटेल्स इन बहुत डीपली इंक्लूड हो गए और ये एक इंपॉर्टेंट सोर्स है इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में हिस्ट्री को जानने का। मॉडर्न हिस्ट्री में हमको वही सारे सोर्सेज अब और ज़्यादा इम्प्रोवाइज्ड वे में अवेलेबल होते हैं। लिटरेचर्स और ज़्यादा इम्प्रोवाइज्ड मटेरियल्स के ऊपर लिखे जाते थे जो इजीली पेरिशेबल नहीं होते थे। आर्किटेक्चरल एविडेंसेस, क्योंकि आर्किटेक्चर में बहुत डेवलपमेंट हुआ with the growth of industrialisation, तो आर्किटेक्चर ऐसे बनने लग गए जो हज़ारों साल तक टूटे ना और इंफॉर्मेशन बहुत सारी कैरी करते हैं अपने साथ में। साथ ही साथ मॉडर्न टाइम्स में हमको फोटोग्राफिक और वीडियोग्राफिक एविडेंसेस भी हासिल होने लग गए, ख़ास तौर पे 1850s के बाद में जब कैमरास इंट्रोड्यूस हुए तो फोटोग्राफिक और वीडियोग्राफिक एविडेंसेस भी हमको हासिल होने लग गए। तो इस तरह से मॉडर्न हिस्ट्री में हम देखते हैं कि बहुत सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है। पार्ट सबसे छोटा है वो ह्यूमन हिस्ट्री का, लेकिन इंफॉर्मेशन सबसे ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन ना सिर्फ ज़्यादा है बल्कि बेहतर क्वालिटी के है, इम्प्रोवाइज्ड है, और इसीलिए मॉडर्न हिस्ट्री का सिलेबस आप देखते हैं बड़ा होता है जो कि छोटा पार्ट है ह्यूमन हिस्ट्री का, और Pre-History का सिलेबस छोटा होता है जो कि सबसे बड़ा पार्ट है ह्यूमन हिस्ट्री का। आगे बढ़ते हैं। हिस्ट्री में कुछ भी जानने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होता है कि ये AD और BC क्या होता है। आइए आज हम इस कंफ्यूजन को कंप्लीटली दूर करते हैं। देखिए, जो कैलेंडर अभी हम यूज करते हैं उसे हम ग्रेगोरियन कैलेंडर कहते हैं, जो लगभग 1582 में पोप ग्रेगरी ने तैयार किया था, पुराने जूलियन कैलेंडर को थोड़ा सा इंप्रोवाइज करके। अब पोप ग्रेगरी ने जो कैलेंडर तैयार किया था उसमें उन्होंने जीसस क्राइस्ट के बर्थ को एक मिड पॉइंट मान लिया और पूरी दुनिया की हिस्ट्री को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। वो इवेंट्स जो जीसस क्राइस्ट के बर्थ के पहले हुई थी उन्हें बिफोर क्राइस्ट कहा गया, वो इवेंट्स जो जीसस क्राइस्ट के बर्थ के बाद हुई थी उन्हें एनो डोमिनी, जो कि एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है under the domination of Christ, कहा गया। बिफोर क्राइस्ट के ईयर्स में, क्योंकि आपको जीसस क्राइस्ट के बर्थ की तरफ आना है इस कैलेंडर में, उसीलिए हमेशा साल डिसेंडिंग ऑर्डर में आगे बढ़ते हैं। 2000 BC, 1500 BC, 1000 BC, 500 BC and so on. वहीं जैसे ही जीसस क्राइस्ट का बर्थ होता है उसके बाद के इवेंट्स, उसके बाद की डेट्स असेंडिंग ऑर्डर में आगे बढ़ती है, जैसे 500 AD, 1000 AD, 1500 AD, 2000 AD। और जैसे कि आप इजीली समझ सकते हो कि 2020 गया, फिर 21 आया, फिर 22 आएगा। तो अब हम असेंडिंग ऑर्डर में आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि अब हमें किसी एक इवेंट की तरफ नहीं बढ़ना है, तो अब हम सिर्फ आगे बढ़ेंगे। लेकिन इस कैलेंडर में जीसस क्राइस्ट का बर्थ एक लैंडमार्क था, इसीलिए उसके पहले की इवेंट्स उसकी तरफ आते हुए डिसेंडिंग ऑर्डर में आगे बढ़ती है। इस कैलेंडर को कुछ और टर्म्स भी जोड़े गए हैं बाद में, जैसे कि आप कई किताबों में पढ़ेंगे BC के लिए BCE भी यूज किया गया है, जिसे बिफोर कॉमन एरा या कुछ लोग इसे बिफोर क्रिश्चियन एरा कहते हैं। और सिमिलरली AD के लिए CE वर्ड यूज किया जाता है, जिसे कॉमन एरा या क्रिश्चियन एरा कहा जाता है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, जो कि हम अब शुरुआत करेंगे स्टडिंग हिस्ट्री, और इसकी शुरुआत हम करेंगे प्री हिस्टोरिक पीरियड से। प्री हिस्टोरिक पीरियड क्या होता है, इसके कौन-कौन से क्लासिफिकेशन है और इसमें ह्यूमंस के क्या-क्या अचीवमेंट्स रहे थे। तो सबसे पहले Pre-History, जैसे कि मैं बता चुका हूं, लगभग 5 लाख ईयर्स BC से लेके 10,000 ईयर्स BC के बीच का ये वक्त था और इसे हिंदी में प्रागैतिहासिक काल भी कहा जाता है। इसे तीन पार्ट्स में क्लासिफाई किया गया है, पेलियोलिथिक एज, मीजोलिथिक एज और नियोलिथिक एज। पेलियोलिथिक दो वर्ड से बन के मिलके बना है, मीजोलिथिक भी दो वर्ड से मिलके बना है और नियोलिथिक भी दो वर्ड से मिलके बना है। इन तीनों में एक वर्ड कॉमन है, वो है लिथिक। लिथिक का मतलब होता है स्टोन, क्योंकि इस पूरे एज में इंसान स्टोन को यूज करता था टूल्स और वेपन की तरह, इसीलिए इसे लिथिक एज या स्टोन एज भी कहा जाता है। पेलियो यानी पुराना, मीजो यानी कि मिडिल और नियो यानी कि नया यानी कि लेटेस्ट। तो लिथिक एज का सबसे पुराना हिस्सा पेलियोलिथिक एज, लिथिक एज का बीच का हिस्सा मीजोलिथिक एज और लिथिक एज का सबसे नया हिस्सा, सबसे आखिरी हिस्सा नियोलिथिक एज। अब इतने लंबे टाइम स्पैन में ग्रेजुअली जब इंसान अपने आप को डेवलप कर रहा था तो वो बहुत सारे अचीवमेंट्स करता जा रहा था। तो आइए हम देखेंगे कि किस किस दौर में उसने क्या-क्या अचीवमेंट्स किए। पेलियोलिथिक एज में हंटिंग और फूड गैदरिंग एक इंपॉर्टेंट एक्टिविटी उसकी हुआ करती थी। वो इंसान जिसके लिए फूड ही सब कुछ था, क्योंकि वो आपकी हमारी तरह एनडीए की तैयारी नहीं कर रहा था, वो कोई जॉब नहीं कर रहा था, उसके लिए जो कुछ भी था वो सिर्फ इतना ही था कि वो अपना फूड गैदर कर पाए, अपना फूड अरेंज कर पाए। इसलिए उसकी बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी होती थी हंटिंग और फूड गैदरिंग। लेकिन एक बहुत बड़ा अचीवमेंट जो पेलियोलिथिक एज के मैन ने कर लिया था वो था कंट्रोल्ड यूज ऑफ फायर। इसने आग के ऊपर कंट्रोल हासिल कर लिया था, जिसके साथ ही ये सारी स्पीशीज में सबसे सक्सेसफुल और सबसे आगे हो चुका था। उसके बाद आता है मीजोलिथिक एज। मीजोलिथिक एज जिसका एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है domestication of wild animals. Hunting और फूड गैदरिंग अभी भी चालू था, वो अभी खत्म नहीं हुआ था, लेकिन एक स्टेप ही आगे आ गया था जब इसने कई तरीके के वाइल्ड एनिमल्स को अपना डोमेस्टिकेट कर लिया था। इस डोमेस्टिकेशन का ऑब्जेक्टिव या तो सेफ्टी और सिक्योरिटी था या फिर फूड था। एक और इंपॉर्टेंट चीज जो मीजोलिथिक एज में हुई थी वो थी यूज ऑफ माइक्रोलिथ्स। माइक्रो यानी कि छोटा, लिथ यानी कि पत्थर। जैसे कि हम देखते हैं पेलियोलिथिक एज, यहां पर ये टूल्स और वेपन्स यूज करता था बड़े साइज के, लेकिन बाय द मीजोलिथिक एज इसकी बुद्धि थोड़ी और डेवलप हुई, इसकी ब्रेन की कैपेसिटी थोड़ी और डेवलप हुई और इसने ऐसे छोटे-छोटे औजार और हथियार यूज करना शुरू किए जो ना सिर्फ कैरी करने में हल्के होते थे और दूर तक कैरी किए जा सकते थे, बल्कि उनसे बारीक काम भी किए जा सकते थे। और उसके बाद आता है द नियोलिथिक एज, यानी कि लिथिक एज का सबसे आखिरी दौर।
लिथिक एज के इस सबसे आखिरी दौर के अचीवमेंट्स भी सबसे बड़े थे। सबसे पहली चीज, एक बड़ा अचीवमेंट, जैसे कि यहां लिखा हुआ है, beginning of a settled life. एक स्थायी जीवन की इसने शुरुआत करी, लेकिन इस सेटल्ड लाइफ की शुरुआत हुई थी एग्रीकल्चर के कारण, क्योंकि ह्यूमंस ने एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करना शुरू कर दिया था और इसीलिए अब उनको फूड के लिए भटकना नहीं पड़ता था और नियोलिथिक एज तक आते आते बिगिनिंग ऑफ सेटल्ड लाइफ हो चुका था। साथ ही साथ एक बहुत बड़ा इन्वेंशन जो हुआ था नियोलिथिक एज में, वो था इन्वेंशन ऑफ व्हील, पहिए का आविष्कार। ये एक रेवोल्यूशनरी इन्वेंशन था नियोलिथिक मैन का। पहिए के आविष्कार ने ह्यूमंस के ग्रुप को दूर तक जाने के लिए केपेबल बनाया और जब ह्यूमंस के ग्रुप दूर, दूर तक मूव करने लग गए तो कई ग्रुप्स एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में आने लग गए और जब ये ग्रुप्स एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में आते थे तो अपने अपने अचीवमेंट्स एक दूसरे के साथ शेयर करते थे। इसी तरह एज ए ह्यूमन रेस सभी ह्यूमंस की कैपेबिलिटी और कैपेसिटी बढ़ना शुरू हो गई थी। इसीलिए व्हील का इन्वेंशन जो इंसान को कनेक्ट करने में बहुत मदद करता है, एक रेवोल्यूशनरी इन्वेंशन था उस दौर का। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह आज इंटरनेट जो पूरी दुनिया को कनेक्ट कर चुका है और एक इंसान से दूसरे इंसान को उसकी कैपेबिलिटी और कैपेसिटी बढ़ाने में मदद करता है, उसी तरह वो काम व्हील उस वक्त कर रहा था। तो एक बड़ा रेवोल्यूशनरी इन्वेंशन था। इस लिथिक एज के खत्म होने के बाद में अब हम प्री हिस्टोरिक पीरियड से आगे निकल के चलते हैं प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में, और इसी प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में हमारे इंडियन सबकॉन्टिनेंट में एक ग्रेट सिविलाइजेशन फ्लरिश करती थी जिसे INDUS VALLEY CIVILISATION कहा जाता था। ऐसा नहीं था कि सिविलाइजेशन सिर्फ हमारे यहाँ ही फ्लरिश कर रही थी, सिविलाइजेशन दुनिया के कई दूसरे हिस्सों में थी। मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन जो कि यूफ्रेटीज और टिग्रिस रिवर के बीच में प्रेजेंट डे इराक के अंदर फ्लरिश कर रही थी। इजिप्शियन सिविलाइजेशन जो कि नॉर्थ अफ्रीका में नाइल रिवर के बैंक्स के आसपास फ्लरिश कर रही थी। चाइनीज सिविलाइजेशन जो हवांग हो रिवर के आसपास फ्लरिश कर रही थी। इसके अलावा पर्शियन और ग्रीक सिविलाइजेशंस भी थी। लेकिन इन सभी सिविलाइजेशंस में हमारे प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में INDUS VALLEY CIVILISATION आउटस्टैंडिंग बनती है। अब हम ये जानेंगे कि INDUS VALLEY CIVILISATION क्या थी और क्यों आउटस्टैंडिंग हम इसको कह रहे हैं, क्यों हम दूसरी सिविलाइजेशंस के मुकाबले इसको बेहतर मान रहे हैं या कुछ अलग मान रहे हैं। तो INDUS VALLEY CIVILISATION के बारे में पढ़ना शुरू करने से पहले उसके बारे में कुछ बेसिक बातें हम जानेंगे, कुछ बेसिक क्वेश्चंस हम एड्रेस करेंगे। सबसे पहला question, what is INDUS VALLEY CIVILISATION, ये है क्या?
आप देख सकते हो तीन वर्ड से मिलके बना है, इंडस वैली और सिविलाइजेशन। इसको समझने के लिए इस नक्शे पे आते हैं। इंडस एक रिवर का नाम है, वैली वो इलाका है जहां पर वो बहा करती थी, और सिविलाइजेशन, सिविलाइजेशन क्या होता है? आप हम सब सिविलाइज्ड कहे जाते हैं। सिविलाइजेशन होता क्या है? Who is a civilized man? What is civilization? तो civilization is when people live in a group following some code of conduct, that is civilization. तो by this time Neolithic period के खत्म होते होते इंसान अब अर्ली मैन नहीं रहा था, मॉडर्नाइज हो चुका था, बड़े बड़े ग्रुप्स में रहना शुरू किया था, और बड़े बड़े ग्रुप्स में रहना शुरू करने के कारण उसको कुछ नियमों का पालन करना पड़ता था जिससे कि वो ग्रुप हमेशा बना रहे, आपस में लड़के टूटे नहीं। तो इस इलाके में ऐसी ही एक सिविलाइजेशन फ्लरिश करती है जिसे INDUS VALLEY CIVILISATION का नाम दिया गया है। इंडस रिवर जिस इलाके में बहती है उस इलाके में जो सिविलाइजेशन डेवलप हुई उसे ही INDUS VALLEY CIVILISATION कहा गया है। दूसरा पॉइंट, इस सिविलाइजेशन के बारे में हमें कैसे पता चला? जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि हिस्ट्री में हम अपने मन से कोई भी कहानी नहीं लिख सकते कि मेरा मन किया, मैंने बोला कि यार ये दो चैप्टर के बीच में अच्छा नहीं लग रहा है गैप, कुछ कहानी लिख देता हूँ, ये पॉसिबल नहीं। जो भी हिस्ट्री हमारी लिखी गई है उसके कुछ सोर्सेज होते हैं, कुछ ऑथेंटिक सोर्सेज होते हैं जो कि एविडेंसेस के ऊपर बेस्ड होते हैं, उसी के आधार पे हम हिस्ट्री पता करते हैं या क्रिएट करते हैं। तो आइए जानते हैं कि INDUS VALLEY CIVILISATION के बारे में हमें कैसे पता चला। प्रेजेंट डे इंडियन सबकॉन्टिनेंट में पाकिस्तान के अंदर एक शहर है जो कराची है, समवेयर अराउंड हियर, और एक शहर है लाहौर, समवेयर अराउंड हियर। इसके बीच में एक रेलवे लाइन डाली जा रही थी 1856 में। इस रेलवे लाइन के डलने के वक्त, इसकी बिछाने के वक्त ये पता चला था कि यहाँ पर लगातार ईस्ट और वेस्ट में बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जहाँ पर कि ज़मीन खोदने पर कुछ बस्तियां मिल रही है। और जब 1856 में ये बात रिवील हुई तो इसके ऊपर मेजर जनरल अलेक्जेंडर कनिंघम ने रिसर्च शुरू किया, जो कि archaeological survey department of India के फाउंडर और हेड भी थे। और उन्होंने ये कंक्लूड किया कि यहाँ पे कोई एक बड़ी सिविलाइजेशन रही होगी। लेकिन इसका असली एक्सकेवेशन 1920 में शुरू हुआ, जब सर जॉन मार्शल, जो उस वक्त archaeological survey department of India के हेड थे, उन्होंने अपनी लीडरशिप में एक सिस्टमैटिक एक्सकेवेशन यहाँ पे मौजूद बहुत सारी साइट्स में करवाना शुरू किया।
और इन्हीं एक्सकेवेशंस के बेसिस पे जो मटेरियल, मॉर्टल रिमेन्स और आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स मिले, उन्हीं मटेरियल, मॉर्टल और आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स की मदद से हमको ये पता चला कि ये सिविलाइजेशन इस इलाके में आबाद थी और इसीलिए उसको नाम दिया गया INDUS VALLEY CIVILISATION। कई किताबों में इसको हड़प्पन सिविलाइजेशन भी कहा गया है। वो इसीलिए कहा गया है क्योंकि Harappa was the first town which was excavated, क्योंकि ये पहला टाउन था जो एक्सकेवेट किया गया था, इसीलिए इसके नाम पर भी इसको कहा गया, इसका नाम रख दिया गया। अदरवाइज इसे INDUS VALLEY CIVILISATION भी कहा जाता है। अब हम ये डिस्कस करेंगे कि what was the timeline of INDUS VALLEY CIVILISATION। जब ये सिविलाइजेशन डिस्कवर हुई तो ये क्यूरियोसिटी हुई सभी के मन में ये जानने की कि ये सिविलाइजेशन कितनी पुरानी थी, किस दौर की थी, इंडियन हिस्ट्री के किस फेज की थी। तो इसको पता किया गया और पता चला कि ये सिविलाइजेशन लगभग 3000 इयर्स BC से लेके तो 1750 इयर्स BC के बीच की सिविलाइजेशन थी, यानी कि लगभग साढ़े बारह सौ, तेरह सौ साल की सिविलाइजेशन ये थी। बहुत बड़ी सिविलाइजेशन और एक बहुत बड़े वक्त तक आबाद भी रही थी और इसीलिए इसको तीन फेज में डिवाइड भी किया जाता है। इसका शुरुआती फेज अर्ली फेज, बीच का फेज जब ये अपने पीक पर थी उसे मैच्योर्ड फेज, और आखिरी का फेज जब ये डिक्लाइन पर आ रही थी उसे लेटर फेज कहा जाता है। लेकिन ये पता कैसे चला कि ये 3000 इयर्स BC से लेके 1750 इयर्स BC के बीच की सिविलाइजेशन थी? तो इसका तरीका था कार्बन डेटिंग मेथड। जो भी मॉर्टल रिमेन्स यहाँ से हासिल हुए उन सारे मॉर्टल रिमेन्स का कार्बन डेटिंग टेस्ट किया गया और उसी के बेसिस पे पता चला कि जीसस क्राइस्ट के जन्म के लगभग 3000 साल पहले ये सिविलाइजेशन बस चुकी थी और क्राइस्ट के जन्म के लगभग 2500 साल पहले ये सिविलाइजेशन अपने पीक पर आ चुकी थी और क्राइस्ट के जन्म के 1750 साल पहले ये सिविलाइजेशन डिक्लाइन भी हो चुकी थी। उसके बाद हम बात करते हैं कि इस सिविलाइजेशन में रहने वाले लोग कौन से थे, who were the people of this civilization। तो ये पता किया गया इस सिविलाइजेशन में मिले बहुत सारे स्केलेटन्स के एंथ्रोपोलॉजिकल स्टडीज से, और ये कंक्लूड हुआ कि आज जो इंडियन सबकॉन्टिनेंट में लोग रहते हैं उन्हीं के एंसेस्टर्स इस सिविलाइजेशन को आबाद करते थे, वही इस सिविलाइजेशन के निवासी थे। हालांकि ज्यादातर जो स्केलेटल टाइप्स मिले हैं इस सिविलाइजेशन के अंदर वो द्रविडियन या मेडिटेरेनियन टाइप के मिले हैं।
तो अब हमने जान लिया कि ये सिविलाइजेशन क्या थी, इसकी डिस्कवरी कैसे हुई, टाइमलाइन क्या था और इस सिविलाइजेशन में कौन से लोग रहते थे। अब हम इस चैप्टर में आगे बढ़ेंगे और आप स्क्रीन पे देख रहे हो town planning of Indus valley civilisation. Indus valley civilisation जानी जाती है अपनी अर्बनाइजेशन के लिए। ये आउटस्टैंडिंग है दुनिया की दूसरी सिविलाइजेशन से, क्योंकि जिस तरह का अर्बनाइजेशन, जो ऑर्गेनाइज्ड अर्बनाइजेशन, जो सिस्टमैटिक अर्बनाइजेशन यहाँ पे प्राप्त हुआ है, वो किसी और सिविलाइजेशन में प्राप्त नहीं हुआ है। और इसके अर्बनाइजेशन के क्या स्ट्राइकिंग फीचर्स हैं, वही हम इसके टाउन प्लानिंग में पढ़ेंगे, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। एक एक करके हम सारे फीचर्स को जानेंगे और समझेंगे कि उसका उपयोग क्या था। सबसे पहले बात करते हैं यूज ऑफ बर्न्ट ब्रिक्स, यानी कि ये लोग पकी हुई ईंटों का इस्तेमाल करते थे। एंशिएंट इंडिया, मिडाइवल इंडिया में हम ये देखते हैं कि ज़्यादातर घर या तो कच्चे बने, कच्ची मिट्टी के बने हुए होते थे या फिर लकड़ियों के बने हुए होते थे। लेकिन जीसस क्राइस्ट के जन्म के ढाई हज़ार साल पहले इंडियन सब कॉन्टिनेंट के लोग, हमारे एंसेस्टर्स, पक्की ईंटों के मकान बना रहे थे। आखिर वो प-, आखिर वो पक्की ईंटों के मकान क्यों बना रहे थे? उनको पक्की ईंटों के मकान बनाने की क्या ज़रूरत थी? इसके लिए आइए एक बार फिर से हम नक्शे की तरफ चलते हैं। जैसे कि आप देख रहे हो, ये सिविलाइजेशन इंडस और उसकी ट्रिब्यूटरीज के आसपास बसी हुई सिविलाइजेशन थी, यानी नदियों के किनारे बसी हुई सिविलाइजेशन थी। और इन नदियों में बाढ़ें भी आया करती थी और हर साल या फ्रीक्वेंटली आने वाली बाढ़ कच्ची मिट्टी के मकानों या लकड़ी के मकानों की ड्यूरेबिलिटी को बहुत कमज़ोर कर देती थी। और इसीलिए INDUS VALLEY CIVILISATION के लोगों ने इम्प्रोवाइजेशन किया और मिट्टी से ईंटें बनाकर अपने घर बनाए, जिससे कि उनके घर की ड्यूरेबिलिटी बढ़ गई। वो पत्थर के घर भी बना सकते थे, लेकिन लोकली कोई बड़े पत्थर अवेलेबल नहीं होते थे, जो शायद उनको बहुत दूर से लाने पड़ते और बहुत ज़्यादा एनर्जी और टाइम कंज्यूमिंग होता। इसीलिए उन्होंने इम्प्रोवाइजेशन करते हुए मिट्टी से ईंटें बनाई और ईंटों से मकान बना लिए, जिससे मकानों की ड्यूरेबिलिटी बढ़ गई और वो बाढ़ में भी सस्टेन कर सकते थे। तो बर्न्ट ब्रिक्स का यूज ना सिर्फ एक यूनिक फीचर है, बल्कि एक बहुत ही रेलेवेंट फीचर था उस वक्त के लिए। दूसरा point, houses built in a row, कतार में बने हुए मकान। ये एक ऐसा फीचर है जो कि आज आप इंडिया की कई टाउनशिप्स में देख सकते हो, जिन्हें हम रो हाउसेस भी बोलते हैं। इसी तरह के रो हाउसेस हमको INDUS VALLEY CIVILISATION के एक्सकेवेशन से हासिल हुए थे। आखिर उन्होंने रो हाउसेस क्यों बनाए थे? आखिर कोई रो हाउसेस क्यों बनाता है? देखिए, शहरों में जगह होती है कम और लोग होते हैं ज्यादा, तो to accommodate maximum people in minimum possible space इस तरह के कंस्ट्रक्शंस किए जाते हैं। INDUS VALLEY CIVILISATION के शहर भी फ्लरिशिंग शहर थे, तेजी से ग्रो करने वाले शहर थे, उनकी आबादी तेजी से बढ़ रही थी। तो शहर अनप्लान्ड ना हो जाए, और इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसमें सही तरीके से एकोमोडेट हो सके, मैक्सिमम स्पेस यूटिलाइज हो सके, इसीलिए हम देखते हैं कि इस तरह के ऑर्गेनाइज्ड और सिस्टमैटिक कंस्ट्रक्शंस किए गए जहां पे मकान एक कतारों में, मकान कई कतारों में बने हुए होते थे। इसके अलावा तीसरा पॉइंट हम देखते हैं drainage system. Indus valley civilization का ये बहुत हैरान कर देने वाला फीचर है कि जीसस क्राइस्ट के जन्म के ढाई हजार साल पहले INDUS VALLEY CIVILISATION के लोग इन हाउस टॉयलेट्स और बाथरूम्स का यूज कर रहे थे। और जब वो इन हाउस टॉयलेट्स और बाथरूम्स का यूज कर रहे थे तो उन्हें चाहिए था एक ड्रेनेज सिस्टम, जो कि एक बहुत ही वेल प्लान्ड ड्रेनेज सिस्टम उन्होंने बनाया था, जो शहरों के अंदर कई नालियों की तरह बना हुआ था। घरों के सामने से जाने वाली नालियां, जो सारी नालियां शहर के बाहर किसी तालाब या फिर किसी नदी में जाकर सारा वेस्ट एग्जिट कर देती थी और इससे नदी भी पॉल्यूट नहीं होती थी क्योंकि ये डीकम्पोजेबल वेस्ट होता था, नॉन डीकम्पोजेबल वेस्ट नहीं होता था। तो इस तरह से एक शानदार वेल प्लान्ड ड्रेनेज सिस्टम इन्होंने डेवलप किया। उसके बाद हम बात करते हैं ग्रिड पैटर्न की। ग्रिड पैटर्न क्या होता है? कुछ इस तरह की लकीरें हम खींच दें और इनको इस तरह से इंटरसेक्ट कर दें तो इस तरह से तैयार होगा ग्रिड पैटर्न। आसमान से देखने पे INDUS VALLEY CIVILISATION का कोई भी शहर ग्रिड पैटर्न में नजर आता था और ये ग्रिड पैटर्न के बने हुए शहर हाईली ऑर्गेनाइज्ड होते थे। चाहे रो हाउसेस बनाने हो या एक वेल प्लान्ड ड्रेनेज सिस्टम बनाना हो, ग्रिड पैटर्न हमेशा काम आता था। INDUS VALLEY CIVILISATION की सारी सड़कें एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पे बाइसेक्ट करती थी और इसीलिए ऊपर से देखने पर यह शहर ना सिर्फ खूबसूरत दिखता था बल्कि बहुत ऑर्गेनाइज्ड भी दिखता था। आज हमारे हिंदुस्तान में एक ऐसा शहर है जिसे चंडीगढ़ के नाम से जाना जाता है, जो बिल्कुल इसी पैटर्न पे बना है और भारत के, भारत का एक सबसे ऑर्गेनाइज्ड और वेल प्लान्ड शहर वो माना जाता है। INDUS VALLEY CIVILISATION के लगभग सारे शहर इसी तरह से बने हुए थे। अगला फीचर हम बात करते हैं वाटर रिचार्जिंग सिस्टम। ये एक अगेन बड़ा फैसिनेटिंग फीचर है जो हमको प्राप्त हुआ है नॉर्दर्न गुजरात से। नॉर्दर्न गुजरात का इलाका जो कि सूखा इलाका है, वहां पे एक साइट है जिसे धौलावीरा कहा जाता है। इसी धौलावीरा साइट से हमको एक वाटर रिचार्जिंग सिस्टम मिला है। क्योंकि वो एक सूखा इलाका था और शहर को आबाद रहने के लिए पानी की बहुत ज़रूरत थी, इसीलिए वहां के लोगों ने एक सीजनल रिवर के ऊपर स्टॉप डैम बनाया और उस स्टॉप डैम से जो रिजर्वायर उसके पीछे क्रिएट हुआ उसी रिजर्वायर से कैनाल्स ड्रॉ करके वो अपने शहर में ले आए और शहर के अंदर अपने कई वाटर टैंक्स भर लिए। इस तरह से साल भर के वाटर की अवेलेबिलिटी वो एक ही बारिश के सीजन में पूरी कर लेते थे और सूखे के इलाके में भी INDUS VALLEY CIVILISATION का एक शहर फ्लरिश करता था और इसीलिए ये अपने आप में एक यूनिक फीचर है। INDUS VALLEY CIVILISATION की सारी साइट से फीचर नहीं मिला है क्योंकि INDUS VALLEY CIVILISATION की ज़्यादातर साइट्स किसी बड़ी नदी के किनारे है।
लेकिन धौलावीरा की साइट सूखे में थी और इसीलिए वहां पर पानी की ज़रूरत को पूरा करने के लिए एक शानदार वाटर रिचार्जिंग सिस्टम बनाया जो बहुत सिंपल मैकेनिज्म पे काम करता था लेकिन बहुत ज़्यादा इफेक्टिव था। उसके बाद हम देखते हैं ग्रीनरीज। INDUS VALLEY CIVILISATION के लोग बहुत बड़े पैमाने पे एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करते थे। ये बात एविडेंट है इस फैक्ट से कि हमको कई शहरों से बड़ी-बड़ी ग्रीनरीज मिली है। ना सिर्फ वो बड़े पैमाने पे एग्रीकल्चर करते थे बल्कि उस एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस को इफेक्टिवली स्टोर भी करके रखते थे और इसीलिए हमको बड़ी-बड़ी ग्रीनरीज देखने को मिलती है। और last but not the least citadel यानी कि गढ़ी। ये क्या होता है एक बार हम इसको समझते हैं एक डायग्राम की मदद से। INDUS VALLEY CIVILISATION ये सरफेस है जहां पे INDUS VALLEY CIVILISATION बसा हुआ है। ये है लोअर टाउन, निचला टाउन, और ये है अपर टाउन। और इसी अपर टाउन में बना हुआ था एक सिटाडेल जिसे कि गढ़ी कहा जाता है, जो कि एक छोटा सा किले जैसा स्ट्रक्चर होता है। इस सिटाडेल की मदद से पूरे शहर के ऊपर निगरानी रखी जा सकती थी और उसको कंट्रोल किया जा सकता था। INDUS VALLEY CIVILISATION की ज़्यादातर आबादी इस लोअर टाउन के अंदर ही बसी हुई थी। ज़्यादातर घर लोअर टाउन के अंदर बसे हुए थे, लगभग 75%, और यहाँ पर कम लोग रहते थे, इन्फ्लुएंशियल लोग रहते थे, वो लोग रहते थे जो सिविलाइजेशन को कंट्रोल करते थे। और इस पॉइंट से, सिटाडेल से इस पूरे शहर के ऊपर निगरानी रखना आसान था, उसके लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करना आसान था। तो ये भी एक टाउन प्लानिंग का इंपॉर्टेंट फीचर था। इसके टाउन प्लानिंग के कुछ यूनिक फीचर्स देखने के बाद इसके दूसरे एस्पेक्ट्स की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। और सबसे पहला इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आता है society of the INDUS VALLEY CIVILISATION. Sindhu घाटी सभ्यता का समाज कैसा था। जब भी हम हिस्ट्री में किसी चैप्टर को पढ़ते हैं, किसी भी दौर को पढ़ते हैं, तो उसकी Society को ज़रूर पढ़ते हैं। और INDUS VALLEY CIVILISATION के कॉन्टेक्स्ट में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ज़्यादातर जो, अ, मटीरियल, मॉर्टल, आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस हमको मिले उसमें हमें Society के बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन प्राप्त हुई है। तो देखें कौन-कौन से फीचर्स थे Society के और उनका क्या मतलब था। सबसे पहले बात करते हैं मैट्रियार्कल इन नेचर, दूसरा न्यूक्लियर फैमिली सिस्टम, तीसरा अर्बनाइजेशन और चौथा कई तरह के प्रोफेशंस। मैट्रियार्कल इन नेचर यानी कि हिंदी में कहते हैं मातृसत्तात्मक। INDUS VALLEY CIVILISATION की Society एक ऐसी Society मानी गई है on the basis of evidences जो कि मैट्रियार्कल है नेचर में, जो मातृसत्तात्मक है, जहां पर या तो मेल्स और फीमेल्स का सोशल स्टेटस इक्वल था या फिर फीमेल डोमिनेट करती थी। और इसी तरह की सोसाइटीज को मैट्रियार्कल इन नेचर कहा जाता है, क्योंकि बहुत सारी गॉडेसेस की वहाँ पे पूजा होती थी, इमेजेस मिली हमको, एविडेंसेस मिले हैं मदर गॉडेस के जो वर्शिप की जाती थी। साथ ही साथ हमको एक ऐसी Society यहाँ से मिली है जिसमें वॉरफेयर ज़्यादा नहीं था, एक वॉरियर Society नहीं थी। तो again it will tend towards और इनके प्रोफेशंस कुछ ऐसे थे जिसमें विमेन इक्वल कंट्रीब्यूशन कर सकती थी मेन की तरह, और इसीलिए इसको ये कंक्लूड किया गया कि ये Society कंप्लीटली मैट्रियार्कल है नेचर में। अब बात करते हैं न्यूक्लियर फैमिली सिस्टम की। INDUS VALLEY CIVILISATION के ज़्यादातर शहरों में हमको ये एविडेंसेस मिले हैं कि छोटे परिवार रहते थे जिसमें तीन से पाँच लोग रह सकते थे। ये एविडेंस हमको लोअर टाउन से मिला है, जिसके बारे में मैंने कुछ देर पहले जिक्र किया था कि ज़्यादातर शहर निचले इलाकों में बसे हुए थे और वहाँ से जो मकान हमको मिले हैं, जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस हमको मिले हैं, वो मकान छोटे हैं साइज में, और क्योंकि वो मकान छोटे हैं साइज में तो ज़्यादातर आबादी छोटे-छोटे परिवारों में रहा करती थी और इसीलिए ये एक न्यूक्लियर फैमिली बेस्ड सिविलाइजेशन या सिस्टम था। फिर उसके बाद एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, पॉइंट आता है अर्बन सिस्टम। एक अर्बन सिविलाइजेशन इसको कहा जाता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे गांव नहीं होते थे। अगर एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस बहुत बड़े लेवल पे था तो गांव तो यहाँ पे रहे ही होंगे, लेकिन फिर भी इस सिविलाइजेशन की पहचान अर्बनाइजेशन से है। इस सिविलाइजेशन का डिस्टिंग्विशिंग उसके अर्बन नेचर से, उसकी टाउन प्लानिंग से है। आज अगर हम इस सिविलाइजेशन को पढ़ रहे हैं तो इसीलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि उसके बड़े-बड़े टाउन्स थे जिनके रिमेन्स हमको मिले, और इसीलिए इस the soul of this civilization lies in its urban centres, और इसीलिए इस सिविलाइजेशन को अर्बन सिविलाइजेशन कहा जाता है। और इस Society के अंदर हमको कई तरह के ऑक्यूपेशंस करने वाले लोगों के एविडेंसेस मिले। हमें यहाँ पे फार्मर्स मिले, ट्रेडर्स मिले, priests, artisans, architects, coppersmith, cattle rearers and labourers. ये सारे अलग-अलग तरीके के प्रोफेशंस जो होते थे एक Society को अकॉम्प्लिश्ड बनाते थे। तो INDUS VALLEY CIVILISATION की Society एक बहुत ही रैशनल और एक बहुत ही अकॉम्प्लिश्ड Society हुआ करती थी। अब हम INDUS VALLEY CIVILISATION के अगले एस्पेक्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं, वो है political system of the INDUS VALLEY CIVILISATION. INDUS VALLEY CIVILISATION के पॉलिटिकल सिस्टम को जानना बहुत मुश्किल था, क्योंकि मटेरियल, मॉर्टल या आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस के बेसिस पे कंक्लूड करना कि पॉलिटिकल सिस्टम कैसा रहा होगा बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन फिर भी स्कॉलर्स ने कुछ प्रोबेबिलिटीज निकाली कि कैसा हो सकता था, उसी के बेसिस पे कंक्लूजन यहाँ पे निकल के आता है। जैसे कि तीन चीजें आप देख सकते हैं, theocratic, oligarchy and republican in nature. Theocratic ऐसी सोसाइटीज होती है जहां पर कि रिलीजन Society को कंट्रोल करता है, रिलीजन कंट्री को कंट्रोल करता है। दूसरा ऑलिगार्की, ये एक ऐसी Society होती है जहां पर कुछ खास लोग मिलकर पूरी कंट्री या सिविलाइजेशन या Society को कंट्रोल करते हैं।
हम पक्के तौर पे ये नहीं कह सकते कि थियोक्रेटिक ही रहा होगा या ओलिगार्की ही रहा होगा, इन दोनों में से कुछ एक हो सकता है या इन दोनों का मिला जुला एक रूप हो सकता है। हो सकता है कि वो कुछ लोग जो सिविलाइजेशन को कंट्रोल करते हों वो रिलीजियस हेड हों, तो फिर ये कंप्लीटली थियोक्रेटिक भी बन जाएगी और इसमें ओलिगार्की के एलिमेंट्स भी आ जाएंगे। या ये भी हो सकता है कि कुछ बड़े-बड़े ट्रेडर्स और बिजनेसमैन इस Society को कंट्रोल करते हों, तो फिर ये कंप्लीटली ओलिगार्की हो जाएगी। लेकिन एक बात यहाँ पर सभी स्कॉलर्स यूनानिमसली मानते हैं कि इनका सिस्टम रिपब्लिकन था नेचर में। रिपब्लिकन होता क्या है? रिपब्लिकन सिस्टम एक ऐसा सिस्टम होता है जहां पर रूलर अपॉइंटेड होता है, जहां पे रूलर नॉन हेरिडिटरी होता है और जहां पे रूलर नॉन एब्सोल्यूट होता है, यानी कि रूलर कानून से बड़ा नहीं होता। कानून कुछ खास लोग ओलिगार्की में या थियोक्रेटिक Society में कुछ खास लोग मिलके कानून बनाते हैं और वो कानून का पालन हो, उसके इंप्लीमेंटेशन के लिए ये वो अपने में से ही किसी को एक हेड चुन के, एक रूलर चुन के अपॉइंट कर देते हैं और ये बन जाता है रिपब्लिकन सिस्टम, जहां रूलर अपॉइंटेड होगा, जहां रूलर नॉन हेरिडिटरी होगा, यानी कि उसका बेटा रूलर नहीं बनेगा, बन सकता है अगर उसे लोग चुने तो, लेकिन इसीलिए नहीं बनेगा क्योंकि उसका बेटा है। और तीसरा, रूलर नॉन एब्सोल्यूट होगा, यानी कि रूलर अबव द लॉ नहीं होगा, निरंकुश नहीं होगा। तो इस तरह का एक रैशनल पॉलिटिकल सिस्टम हमको यहाँ पे दिखाई देता है। मोनार्कीज यहाँ पर, अ, INDUS VALLEY CIVILISATION के पॉलिटिकल सिस्टम में मोनार्कीज के आइडिया को रिजेक्ट किया गया है कि यहाँ पे बड़ी-बड़ी एब्सोल्यूट मोनार्कीज नहीं होती होंगी, क्योंकि हमको यहाँ से बड़ी-बड़ी आर्मीज के एविडेंसेस नहीं मिले। मोनार्की को एस्टैब्लिश करने के लिए बड़ी आर्मी का होना जरूरी है। मोनार्की का मतलब होता है राजतंत्रात्मक शासन, यानी कि एक राजा सब कुछ कंट्रोल करता है। लेकिन कोई राजा सब कुछ तब कंट्रोल कर पाता है जब उसके पास में एक बड़ी फौज होती है, जिसके डर से या जिसके दम पर वो लोगों को कंट्रोल करता है। लेकिन जब हमें INDUS VALLEY CIVILISATION से कोई बड़ी आर्मी के एविडेंसेस ही नहीं मिले, तो फिर मोनार्की का आइडिया रिजेक्ट हो जाता है और रिपब्लिकनिज्म का आइडिया आगे बढ़ जाता है। और इसीलिए हम ये कंक्लूड करते हैं कि थियोक्रेटिक नेचर या ओलिगार्किक नेचर के की एक Society की एक पॉलिटिकल सिस्टम रहा होगा और रिपब्लिकन नेचर उसका डेफिनेटली रहा था। इसके बाद में हम एक दूसरे एस्पेक्ट के बारे में बात करेंगे INDUS VALLEY CIVILISATION के, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, economy in the INDUS VALLEY CIVILISATION। देखिए, INDUS VALLEY CIVILISATION एक ट्रेडर्स की सिविलाइजेशन थी, एग्रीकल्चरल, अ, फार्मर्स की सिविलाइजेशन थी, और इसीलिए इकोनॉमी, ट्रेड, ये सारे एस्पेक्ट इसमें बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं।
तो आइए INDUS VALLEY CIVILISATION की इकोनॉमी को हम एक नटशेल में समझते हैं। सबसे पहला point, barter system in practice. ये उस दौर की बातें हैं जबकि बार्टर सिस्टम प्रैक्टिस में किया जाता, दुनिया के अंदर करेंसी नहीं आई थी, बार्टर सिस्टम प्रैक्टिस किया जाता था, यानी कि एक ऑब्जेक्ट के बदले दूसरी ऑब्जेक्ट का ट्रेडिंग होता था। दूसरा point, trade based on agricultural produce. ज्यादातर ट्रेड जो INDUS VALLEY CIVILISATION में प्रैक्टिस किया जाता था वो था एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस का। और तीसरा पॉइंट कि एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस के अंदर क्या-क्या वो ग्रेन्स थी, क्या-क्या वो क्रॉप्स थी जिसे कल्टीवेट किया जाता था। Wheat, rice, barley, mustard, sesamum, cotton, indigo, melons etcetera. ये वो प्रमुख क्रॉप्स थी, जैसे व्हीट, राइस, बार्ले, ये फूड ग्रेन्स क्रॉप्स थी। मस्टर्ड, सीजमम, ये ऑयल सीड्स क्रॉप्स थी। कॉटन, इंडिगो, ये कैश क्रॉप्स थी और मेलन्स जैसे कि दूसरे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स। तो इस तरह INDUS VALLEY CIVILISATION के लोग कई तरह के क्रॉप्स ग्रो करते थे, जिसको हमने food grain crops, oil seed crops और साथ ही साथ कैश क्रॉप में बताया। इसी के साथ साथ फार्मिंग के अंदर ही हम इंक्लूड करेंगे कैटल रियरिंग को। हमको एविडेंसेस मिले INDUS VALLEY CIVILISATION में बहुत सारे कैटल के, primarily buffalo, sheep, goat, rooster यानी कि मुर्गा एटसेट्रा। ये सारे जो एनिमल्स हैं इनका एक ही ऑब्जेक्टिव होता था, ये इंसान के भोजन में काम आते थे। ज्यादातर जो शीप और गोट के हमको, अ, स्केलेटल रिमेन्स मिले हैं, मॉर्टल रिमेन्स मिले हैं, उनकी स्टडी करके ये पता चला है कि वो यंग एज में मारे गए थे, जिसका एक ही मतलब है, यंग एज मतलब बचपन में नहीं, जब वो, अ, जवान थे, यंग थे, तब मारे गए थे। तो इसका एक ही मतलब है कि वो मीट कंज्यूम करने के लिए यूज किए जाते थे। लेकिन ज्यादातर जो बफलोज हमको मिली है वो ओल्ड एज की मिली है, उनकी डेथ ओल्ड एज में हुई है, जिससे ये पता चलता है कि वो मिल्किंग के काम आती थी, वो दूध प्राप्त करने के काम आती थी। और उसके बाद हम देखते हैं एक बहुत important aspect INDUS VALLEY CIVILISATION का, foreign trade. INDUS VALLEY CIVILISATION के अंदर डोमेस्टिक ट्रेड तो फ्लरिश करता ही था, प्रैक्टिस किया ही जाता था, लेकिन साथ ही साथ फॉरेन ट्रेड भी ये करते थे। फॉरेन ट्रेड करते थे, ये कैसे पता चला? इसके दो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं। पहला इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल, हमें INDUS VALLEY CIVILISATION में उसी दौर की कुछ दूसरी सिविलाइजेशंस की सील्स मिली है, जैसे मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन और पर्शियन सिविलाइजेशन। उसी तरह हमारे यहाँ की सील्स भी वहां पर मिली है, जिससे ये कंक्लूड होता है कि इन सिविलाइजेशंस के आपस में कुछ रिश्ते हुआ करते थे, कुछ कांटेक्ट हुआ करते थे। और वैसे भी मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन को स्टडी करने पर ये पता चल चुका है कि वो इंडियन सिविलाइजेशन के लिए मेलुहा वर्ड यूज करते थे।
तो ये फॉरेन कंट्रीज से जो हमारे कांटेक्ट थे, ये कांटेक्ट सिर्फ डिप्लोमेटिक नहीं रहे होंगे, इन कांटेक्ट के अंदर डिप्लोमेसी से ज़्यादा ट्रेड रहा होगा। साथ ही साथ हमको INDUS VALLEY CIVILISATION की गुजरात के अंदर एक साइट है जिसे लोथल कहा जाता है, वहाँ से एक बहुत बड़ा डॉकयार्ड मिला है जहाँ पे जहाज़ आके लगते थे और यहाँ से गुड्स ले जाते थे और वहाँ से गुड्स लेके यहाँ पे आते थे, क्योंकि ये बार्टर सिस्टम चलता था इसमें। तो एक डॉकयार्ड का एविडेंस ये बताता है कि जहाज़ों के द्वारा ना सिर्फ ट्रैवल होता होगा बल्कि ट्रेड भी होता होगा। इनफैक्ट आज भी दुनिया में पूरा इंटरनेशनल ट्रेड जहाज़ों के माध्यम से ही किया जाता है। तो डॉकयार्ड का एविडेंस एक बहुत स्ट्रॉन्ग एविडेंस है जो ये बताता है कि इंटरनेशनल ट्रेड ये लोग प्रैक्टिस करते थे। इंटरनेशनल ट्रेड में वो कौन-कौन सी कमोडिटीज होती थी जो एक्सपोर्ट की जाती थी और वो कौन-कौन सी कमोडिटीज होती थी जो इंपोर्ट की जाती थी। तो एक्सपोर्टेड कमोडिटीज में ज़्यादातर एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस ही होता था, जो कि हम यहाँ पर देख रहे हैं। लेकिन इंपोर्टेड कमोडिटीज जो होती थी वो होती थी precious and semi precious metals and stones. अब यही पॉइंट, इसी पॉइंट पे हम समझ सकते हैं कि INDUS VALLEY CIVILISATION इतना फ्लरिश क्यों करती थी। ये देती थी, ये एक्सपोर्ट करती थी एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस जो कि ये बार-बार ग्रो कर सकते थे, और जिन कंट्रीज को ये एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस देती थी बदले में वो लोग इनको देते थे प्रीशियस और सेमी प्रीशियस मेटल्स और stones, copper, tin, silver, gold, lapis lazuli, sapphire etcetera. अब lapis lazuli, sapphire, copper, tin, gold grow नहीं किया जा सकता, ये लिमिटेड अमाउंट में होता है जहां पे भी होता है। तो इस ट्रेड में, इस तरह के बार्टर सिस्टम वाले ट्रेड में एडवांटेज में हमेशा INDUS VALLEY CIVILISATION के लोग रहे, क्योंकि every time they had tons of agricultural produce to sell, to export. लेकिन उनकी दूसरी सिविलाइजेशन जिनके साथ वो ट्रेड कर रहे थे उनके पास धीरे-धीरे चीज़ें लिमिटेड होने लगती होंगी। लेकिन अगर लिमिटेड ना भी होती हो तो भी INDUS VALLEY CIVILISATION के लोग बहुत तेज़ी से अमीर बन रहे थे एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस को सेल करके, एक्सपोर्ट करके। और यही वजह है कि INDUS VALLEY CIVILISATION के अंदर आप इतने बड़े-बड़े शहर देखते हो, ज़बरदस्त आर्किटेक्चर देखते हो, ग्रिड पैटर्न में बने शहर देखे, ड्रेनेज सिस्टम देखा, बर्न्ट ब्रिक्स देखी, क्या नहीं देखा INDUS VALLEY CIVILISATION के टाउन प्लानिंग में। ये सब कुछ कैसे पॉसिबल हुआ? ये इसीलिए तो पॉसिबल हुआ क्योंकि इनके पास पैसा बहुत था, इकोनॉमी इनकी बहुत अच्छी थी और उस सबकी वजह थी इनका एक्सपोर्ट जो कि आसपास की सिविलाइजेशन को किया जाता था और उनसे बदले में लिया जाता था प्रीशियस और सेमी प्रीशियस मेटल्स और स्टोन्स।
इकोनॉमी के बाद एक और दूसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जिसके बारे में हमको इंफॉर्मेशन मिलती है INDUS VALLEY CIVILISATION में मिले आर्टिफैक्ट्स के थ्रू और दूसरे एविडेंसेस के थ्रू, वो है religion in the INDUS VALLEY CIVILISATION। Religion होता क्या है? रिलीजन जिसको हिंदी में धर्म कहते हैं, हमारे देश के कल्चर में धर्म की डेफिनेशन अलग है और वेस्टर्न वर्ल्ड के कल्चर में धर्म की डेफिनेशन अलग है। हमारे कल्चर में धर्म वो होता है जो धारण किया जाता है, जो वे ऑफ लाइफ आप धारण करते हो, अडॉप्ट करते हो, वही आपका धर्म होता है। लेकिन वेस्टर्न वर्ल्ड के डेफिनेशन के अकॉर्डिंग जो गॉड में आप बिलीव करते हो, जो स्पिरिचुअलिटी का बिलीफ सिस्टम आपका है, वो आपका रिलीजन है। यहाँ पे हम रिलीजन को वेस्टर्न वर्ल्ड के कॉन्टेक्स्ट में ही डिस्कस करेंगे कि किस-किस तरह के देवी देवताओं को INDUS VALLEY CIVILISATION में पूजा जाता था। तो जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं सबसे पहले वो है mother goddess. INDUS VALLEY CIVILISATION की एक बहुत ही रिवियर्ड डीटी मदर गॉडेस, जो बहुत बड़े नंबर्स में जिनके, अ, इमेजेस हमको प्राप्त हुए INDUS VALLEY CIVILISATION में। इन्हें फर्टिलिटी की डीटी भी कहा जाता था और ज़्यादातर किसान समाज, ज़्यादातर एग्रीकल्चरल कम्युनिटी इन्हें पूजती होंगी क्योंकि ये फर्टिलिटी की देवी मानी गई है INDUS VALLEY CIVILISATION की one of the most revered deity. इनके बाद हम बात करते हैं पशुपति महादेव। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं एक और इंपॉर्टेंट डीटी पशुपति महादेव। एक सील मिली, ये सील में आप इमेज को देख सकते हैं कि एक इंसान जैसा, अ, क्रीचर मेडिटेशन की मुद्रा में बैठा हुआ है और it is surrounded by animals, tiger, elephant, rhinoceros और बफलो, और नीचे आप देख सकते हैं डियर यानी कि हिरण। इतने सारे जानवरों से घिरा हुआ है और ध्यान कर रहा है, तपस्या कर रहा है, इसीलिए इसको ये नाम दिया गया है पशुपति। और बिकॉज इट्स मेडिटेटिंग इसीलिए इनको महादेव नाम दिया गया है। बहुत सारे स्कॉलर्स ने इनको रिलेट किया है कि प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में शिव का ये रूप था और इसीलिए इनको प्रोटो शिव भी कहा गया है। दूसरा सिंबल आप देखते ही पहचान गए होंगे, जो कि स्वास्तिक का सिंबल जिसे कहते हैं, जो हमारे घरों के बाहर अक्सर बना हुआ भी होता है। इसी तरह के सिंबल, इसी तरह के आर्टिफैक्ट्स हमको INDUS VALLEY CIVILISATION से भी मिले हैं, जिससे पता चलता है कि स्वास्तिक का सिंबल सिर्फ अभी के नहीं, जब से इंडिया में सिविलाइजेशन है तब से एक पवित्र सिंबल माना जाता है।
उसके बाद बात करते हैं हम फायर ऑल्टर्स की, जिसे यज्ञ की वेदी या हवन कुंड भी कहा जाता है। इससे हमें ये पता चलता है कि INDUS VALLEY CIVILISATION के लोग भी उस तरह से रिचुअल्स करते थे जैसे रिचुअल्स हमारे आज इंडिया के अंदर किए जाते हैं। फिर उसके बाद आप देख सकते हो unicorn and a peepal tree, एक सींग वाला घोड़ा और पीपल का वृक्ष। पीपल आज भी भारत के अंदर एक बहुत पवित्र पेड़ है और INDUS VALLEY CIVILISATION में भी इसकी सील्स मिलना ये इंडिकेट करता है कि ये सारे पेड़ों में एक खास स्थान रखता था, एक खास जगह रखता था। और उसके बाद अब रिलीजन को डिस्कस करने के बाद हम बात करेंगे decline of INDUS VALLEY CIVILISATION। देखिए, सिविलाइजेशन बहुत ग्रेट सिविलाइजेशन थी, हाईली अर्बनाइज्ड सिविलाइजेशन थी, इसकी एक बहुत ही रैशनल Society थी, एक रैशनल पॉलिटिकल सिस्टम था, एक वेल डेवलप्ड इकोनॉमिक सिस्टम था, एक रिलीजन इसके अंदर प्रैक्टिस किया जाता था, वेल डिफाइंड रिलीजन था वो। और आज का जो हमारा रिलीजन है इंडिया के अंदर मेजॉरिटी में प्रैक्टिस किया जाने वाला, उसी रिलीजन का प्रीकर्सर हुआ करता था। लेकिन आखिर ये सब क्या हुआ अचानक ऐसा कि ये सिविलाइजेशन डिक्लाइन हो गई, ये सिविलाइजेशन डिस्ट्रॉय हो गई? क्यों इस सिविलाइजेशन के घर हमको ज़मीन में दबे हुए मिले? क्यों हमको सिविलाइजेशन के घरों में सामान वैसा का वैसा रखा हुआ मिला? तो इसके ऊपर बहुत सारी रिसर्चेज हुई और पता लगाने की कोशिशें की गई कि आखिर ये सिविलाइजेशन का डिस्ट्रक्शन क्यों हुआ। उन्हीं रिसर्चेस के बेसिस पे कुछ थ्योरीज निकल के सामने आती है। हम उन थ्योरीज को डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या प्रोबेबल रीजंस हो सकते थे इस सिविलाइजेशन के डिस्ट्रक्शन के। तो आइए बात करते हैं सबसे पहले रीजन की, जिसको हम कहते हैं द आर्यन इन्वेजन थ्योरी। एक स्कॉलर थे जिनका नाम था मॉर्टिमर व्हीलर, जिन्होंने ये थ्योरी प्रोपोगेट करी थी। और ये थ्योरी ये कहती है कि INDUS VALLEY CIVILISATION के अंदर रहने वाले ज़्यादातर लोग द्रविडियंस थे और एक ऐसा वॉरिंग ग्रुप था जो कि अफगानिस्तान के नॉर्थ से यानी कि सेंट्रल एशिया से माइग्रेट करके आता है और ये माइग्रेट करके एंटर करता है इस सिविलाइजेशन में। यहाँ पे इनका कांटेक्ट होता है इस सिविलाइजेशन में रहने वाले लोगों से। ये कांटेक्ट हॉस्टाइल होता है और इस हॉस्टाइल कांटेक्ट में इनके आपस में वॉर्स होते हैं। इस वॉर्स में आर्यंस INDUS VALLEY CIVILISATION के इनहैबिटेंट्स को डिफीट कर देते हैं, जिसकी वजह से INDUS VALLEY CIVILISATION के लोगों को माइग्रेट करके भारत के दूसरे हिस्सों में जाके सेटल होना पड़ता है और इस तरह से उनको अपनी ये सिविलाइजेशन पूरी तरह से छोड़ देनी पड़ती है और इसीलिए सिविलाइजेशन डिस्ट्रॉय हो गई। आर्यंस जो कि कैटल रियरर्स थे, वॉरियर्स थे, उन्होंने इस ट्रेड बेस्ड सिविलाइजेशन को नहीं अपनाया और अपने तरीके से जिंदगी जी।
तो ये पहली थ्योरी आती है आर्यन इन्वेजन थ्योरी। हालांकि ये थ्योरी चैलेंज की जाती है बहुत सारे इंडियन स्कॉलर्स के द्वारा, जो ये कहते हैं कि आर्य कहीं बाहर से नहीं आए थे बल्कि इंडिया के ही नेटिव इनहैबिटेंट्स थे, और ब्रिटिशर्स ने ये थ्योरी जानबूझ के दी है ताकि वो इंडिया के लोगों को डिवाइड कर सकें आर्यंस और द्रविडियंस में। लेकिन अभी हम इसकी रिसर्च पे नहीं जाएंगे फर्दर, वो किसी डिटेल्ड क्लास में हम देखेंगे कि आखिर सच क्या है और कितना है। अभी हम सिर्फ इतना याद रखेंगे कि INDUS VALLEY CIVILISATION के डिक्लाइन के रिगार्डिंग एक थ्योरी प्रोपोगेट की गई थी। इनफैक्ट सबसे पहले थ्योरी प्रोपोगेट की गई थी जो कि आर्यन इन्वेजन थ्योरी थी। इसके बाद में एक दूसरी थ्योरी जो जियोलॉजिस्ट्स की तरफ से आती है जिसे कहते हैं प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी। अभी प्लेट टेक्टोनिक क्या होता है इसको समझने के लिए आपको थोड़ा सा जियोग्राफी समझना पड़ेगा। हिस्ट्री के बारे में हमेशा मैं एक बात कहता हूं कि history is always accompanied by geography. अगर आपको हिस्ट्री बेहतर समझना है तो आपको जियोग्राफी समझना बहुत ज़रूरी होगा। हालांकि मैं अभी आपको एक बहुत ब्रीफली बताऊंगा टेक्टोनिक मूवमेंट क्या होता है। हमारी जो पूरी अर्थ है वो प्लेट्स के ऊपर बसी हुई है, जो अर्थ क्रस्ट है वो प्लेट्स में डिवाइडेड है। ये प्लेट्स कभी-कभी एक दूसरे से दूर जाती है और कभी-कभी एक दूसरे से कोलाइड होती है, और इसी दूर जाने और कोलाइड होने में लैंड मासेस चेंज होते हैं या फिर सीज्मिक एक्टिविटीज आती है जिससे कि धरती की सतह पर कुछ बदलाव देखे जा सकते हैं। तो ऐसे ही किसी माइनर टेक्टोनिक मूवमेंट के कारण कुछ ऐसे बदलाव हुए थे जिनके चलते INDUS VALLEY CIVILISATION का एंड हुआ था। तो ये हमारा इंडिया है, आप जानते हैं इंडिया के, अ, नॉर्थ ईस्ट में चाइना है और सेंट्रल एशिया है। तो चाइना सेंट्रल एशिया का जो इलाका है वो यूरेशियन प्लेट है और इंडिया जो है वो इंडियन प्लेट है। तो इंडियन प्लेट करोड़ों साल पहले आके यूरेशियन प्लेट से कोलाइड करी थी और इसी कॉलिजन के कारण हिमालयाज भी बने थे। लेकिन अभी भी इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट को पुश कर रही है और इसीलिए हिमालय और उसके आसपास के इलाके में कुछ सीज्मिक मूवमेंट्स होते रहते हैं। और INDUS VALLEY CIVILISATION के दौरान, क्राइस्ट के जन्म के दो ढाई हजार साल पहले के दौरान ऐसा कोई सीज्मिक मूवमेंट हुआ था जिससे कि नदियों का कोर्स चेंज हो गया था। INDUS VALLEY CIVILISATION एक एग्रीकल्चरल बेस्ड सिविलाइजेशन थी और इनका एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता था रिवर्स के ऊपर। ऐसे में किसी नदी का विलुप्त हो जाना या किसी नदी का ट्रैक चेंज कर लेना इनकी सिविलाइजेशन के ऊपर बहुत बुरा असर डाल सकता था और यही हुआ। जैसे कि आप मैप में देख रहे हो, नीले आउटलाइन में इंडस रिवर बनी हुई है और ग्रीन आउटलाइन में बनी हुई है एक ऐसी रिवर जो अब एक्सटिंक्ट हो चुकी है। अब ये रिवर एग्जिस्ट नहीं करती, जिसको एंशिएंट सरस्वती रिवर के रूप में आइडेंटिफाई किया गया है।
जो टेक्टोनिक मूवमेंट के कारण सीस्मिक वेव आई थी, उसके कारण सरस्वती रिवर अपने, अ, सरस्वती रिवर एक्सटिंक्ट हो गई थी। ये सरफेस के ऊपर बहने के बजाय सरफेस के नीचे बहना शुरू कर देती है और इसीलिए ये एक्सटिंक्ट मानी जाती है। जब ये रिवर एक्सटिंक्ट हो गई तो एक बहुत बड़ा इलाका जो इस सिविलाइजेशन के का हिस्सा था और इस रिवर के ऊपर डिपेंड करता था, अब वो हिस्सा फर्दर आगे बड़े लेवल पे एग्रीकल्चर प्रैक्टिस नहीं कर सकता था। और क्योंकि एग्रीकल्चर बड़े लेवल पे प्रैक्टिस करना अचानक रुक गया, अचानक नहीं रुका, ऐसा नहीं था कि कल तक सरस्वती रिवर बह रही थी और कोई टेक्टोनिक मूवमेंट हुआ और आज सरस्वती सुबह उठे तो सरस्वती रिवर गायब हो गई, ऐसा नहीं था। इसमें भी 100-200 साल लगे, लेकिन इन 100-200 सालों के प्रोसेस में ग्रेजुअली एग्रीकल्चर डिक्लाइन पे आता गया इस सिविलाइजेशन के एक बड़े हिस्से में। जो एग्रीकल्चर डिक्लाइन पे आता गया तो ट्रेड डिक्लाइन पे आता गया, ट्रेड डिक्लाइन पे आता गया तो इकोनॉमी भी डिक्लाइन पे आती गई, और इसी तरह धीरे-धीरे उन लोगों ने ऐसी जगहों पर मूव करना शुरू कर दिया जहां पर उनको ज्यादा बड़ी नदियां मिल सकती थी या फिर एग्रीकल्चर की बेटर अपॉर्चुनिटीज मिल सकती थी, जैसे कि रिवर गंगा या फिर जैसे कि साउथ इंडिया की पेनिनसुलर रिवर। तो इस थ्योरी के हिसाब से अगर बात करें तो सिविलाइजेशन डिस्ट्रॉय नहीं हुई, एक्सटिंक्ट नहीं हुई, सिविलाइजेशन शिफ्ट हो गई। वो अपने इन सेटलमेंट्स को छोड़ के भारत के दूसरे इलाकों में चले गए जहां पे उन्होंने नए सेटलमेंट्स बनाए, जिसमें उनको फिर 1500 सालों का वक्त लगा। तो ये प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी बहुत हाईली एक्सेप्टेड थ्योरी है और बहुत रैशनल थ्योरी है जो इस सिविलाइजेशन के एब्रप्ट एंड के बारे में बताती है। इसके बाद में कुछ दूसरे कॉजेज भी माने जाते हैं, जैसे कि फ्लड्स, यानी कि बाढ़ का आना। क्योंकि INDUS VALLEY CIVILISATION के कुछ शहरों से लेयर्स ऑफ फ्लड मिली है। जब फ्लड आती है तो अपने साथ बहुत सारी मिट्टी लेके आती है, जब पानी उतर जाता है मिट्टी रह जाती है। तो वो मिट्टी जो होती है वो इंडिकेट करती है कि कोई बड़ी फ्लड यहाँ पे आई थी। INDUS VALLEY CIVILISATION के कई शहरों से लेयर्स ऑफ ऐसी सॉइल मिली है जो फ्लड में आके डिपॉजिट हुई थी, और इसीलिए कई हिस्टोरियन ये मानते हैं कि इस सिविलाइजेशन का डिस्ट्रक्शन फ्लड से हुआ था। एक और इंपॉर्टेंट कॉज है लैक ऑफ फ्यूल। देखिए, आप जानते हैं कि INDUS VALLEY CIVILISATION वाले दौर में कोई एलपीजी तो हुआ नहीं करती थी या कोई इलेक्ट्रिसिटी तो हुआ नहीं करती थी जिससे कि इंसान अपने ज़रूरत के कामों को पूरा कर सकता था। तो लकड़ी ही एक ज़रिया थी फ्यूल का।
ऐसा माना गया कि जैसे जैसे सिविलाइजेशन की आबादी बढ़ती गई, वो ज़्यादा से ज़्यादा लकड़ियाँ आसपास के इलाकों में काटते गए और बहुत सारी लकड़ियाँ काटने से जंगल नष्ट हो गए और बड़ी आबादी को सरवाइव करने के लिए अब फ्यूल नहीं बचा था, इतनी लकड़ियाँ नहीं बची थी जिससे कि वो फ्यूल की तरह यूज़ कर सके। और इसीलिए उनको भारत के उन इलाकों में माइग्रेट करना पड़ा जहाँ अभी भी जंगल थे और जहाँ से टिम्बर वो एक्सट्रैक्ट करके फ्यूल की तरह यूज़ कर सकते थे या फिर कंस्ट्रक्शन के लिए यूज़ कर सकते थे। तो शायद लैक ऑफ फ्यूल भी एक कारण रहा होगा कि ये सिविलाइजेशन डिस्ट्रॉय हो गई। कई लोग एक कारण मानते हैं ड्रॉट, कि ये दोनों बड़े ऑपोजिट रीजंस है, फ्लड और ड्रॉट। लेकिन हम समझेंगे कि ड्रॉट को भी क्यों कंसिडर किया गया है, क्योंकि जंगल कट गए और जंगल कट जाने के कारण जो रेनफॉल का पैटर्न था वो कमजोर पड़ गया इस इलाके में। अगर आप आज के पाकिस्तान की बात करेंगे तो आप पाएंगे कि वहां पे एवरेज एनुअल रेनफॉल बहुत कम है, समवेयर अराउंड 25 सेंटीमीटर्स पर ईयर। पूरे साल में 25 सेंटीमीटर की एवरेज एनुअल रेनफॉल वहां पे होती है। हो सकता है कि इस तरह की कम रेनफॉल होने की शुरुआत उसी वक्त में वहां से हुई थी, और कम रेनफॉल यानी कि खेती के ऊपर भी बहुत बुरा असर। देखिए, नदियों के किनारे तो खेती पॉसिबल थी, लेकिन उस वक्त इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी कि कई सौ किलोमीटर दूरों, दूर तक नहरों को ले जाया जा सके। ऐसे में सिर्फ नदियों के किनारे के आसपास की बस्तियां रह गई और दूर दराज की बस्तियां जो कभी रेन वाटर के ऊपर, अ, डिपेंडेड होती होगी अपनी खेती को सक्सेसफुल बनाने के लिए, अब वो डिस्ट्रॉय हो गई। और शायद इस सूखे के कारण बहुत सारे लोगों को भारत के उन इलाकों में जाके बसना पड़ा जहां पर कि रेनफॉल एम्पल अमाउंट में होती थी या कोई बड़ी नदियां होती थी जिसके मदद से वो अपनी खेती को पूरा कर सकते थे। उसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट रीज़न यहाँ पर देखा जाता है एपिडेमिक्स। ये माना जाता है कि ऐसा हो सकता है कि कोई महामारी यहाँ पे फैल गई हो। आप सभी जानते हैं, आप सभी ने पिछले एक दो सालों में देख लिया कि कोई एपिडेमिक कितना बुरा कॉज कर सकती है। तो INDUS VALLEY CIVILISATION के ज़माने में भी कोई ऐसी एपिडेमिक फैल गई हो जिसका कोई इलाज वो लोग ना ढूंढ पाए हो, और जिंदा बचने के लिए उन्होंने उस जगह को छोड़ना ही ठीक समझा और छोड़कर उस जगह से इतनी दूर चले गए जहां पर वो उस एपिडेमिक का शिकार न बन पाए। और एक और रीजन यहाँ पे माना जाता है इसके अलावा कि over exploitation of the resources, जो काफ़ी कुछ लैक ऑफ फ्यूल वाले पॉइंट से कनेक्ट करता है कि पॉपुलेशन बढ़ती गई। देखिए, जब हमारी पॉपुलेशन बढ़ती है किसी भी कंट्री की तो कंट्री का साइज नहीं बढ़ता है, कंट्री उतनी ही रहती, पॉपुलेशन बढ़ती जाती है। As a result of which resources का शॉर्टेज होने लगता है। ऐसे में या तो लोग आपस में लड़ते हैं, सिविल वॉर्स होने लगते हैं, या फिर लोग दूसरी जगहों पर माइग्रेट कर जाते हैं जहां पे उनको अपनी ज़रूरत के रिसोर्सेज हासिल हो सके। तो INDUS VALLEY CIVILISATION में भी शायद यही हुआ।
अब जब भी कोई बहुत बड़ा इवेंट होता है, INDUS VALLEY CIVILISATION का डिस्ट्रॉय होना कोई छोटा मोटा इवेंट नहीं था, ना ही यह एक या दो दिन में हो गया, इसको होने में भी 200-300 साल लगे। और जब भी कोई बड़ा इवेंट होता है तो वो किसी एक वजह से नहीं होता, उसके पीछे कई वजह होती है। मेरे ख्याल से INDUS VALLEY CIVILISATION के डिक्लाइन में इन सारे पॉइंट्स का थोड़ा-थोड़ा कंट्रीब्यूशन था और इसीलिए ये एक बड़ा सिविलाइजेशन डिस्ट्रक्शन की कगार पे पहुंच गया। अब हम बात करेंगे INDUS VALLEY CIVILISATION के कुछ इंपॉर्टेंट टाउन्स और उन टाउन्स से हमको कौन-कौन से ऑब्जेक्ट्स और कमोडिटीज और मटेरियल्स प्राप्त हुए हैं। सबसे पहले बात करते हैं एक बहुत बड़ी साइट की जो है मोहनजोदाड़ो, जो प्रेजेंट डे पाकिस्तान के सिंध प्रोविंस में सिचुएटेड है। यहां से हमको ग्रेट ग्रेनरी मिली, जिसकी हमने बात करी थी कि एक बहुत बड़ा घर जैसा जहां पे अनाज स्टोर किया जाता था, ग्रेन्स स्टोर किए जाते थे। तो एक ग्रेट ग्रेनरी हमको प्राप्त होती है इंडस, अ, मोहनजोदाड़ो से। साथ ही साथ हमको मिलता है bronze image of a dancing girl. Bronze यानी कि कांसे की प्रतिमा एक डांसिंग गर्ल की मिलती है, जो फैक्ट की तरह कई एग्जाम्स में पूछा गया है। उसके अलावा हमको मिलता है एक बियर्डेड मैन, एक स्टीटाइट की इमेज हमको मिलती है जो कि एक दाढ़ी वाला आदमी है लेकिन उसकी मूछें नहीं है। इसके बारे में ये कंक्लूड किया गया है कि he must have been some kind of priest, ये किसी तरह का कोई पुरोहित रहा होगा INDUS VALLEY CIVILISATION का। तो ये बियर्डेड मैन का इमेज हमको मोहनजोदाड़ो से मिलता है। साथ ही साथ हमको मोहनजोदाड़ो से मिलते हैं टेराकोटा टॉयज। टेराकोटा क्या होता है? टेराकोटा एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब है मिट्टी से बनने वाला ऑब्जेक्ट। मिट्टी से बनने वाला कोई ऑब्जेक्ट, मिट्टी से बनने वाला कोई छोटा टूल या मिट्टी से बनने वाला कोई ऑर्नामेंट, इन्हें टेराकोटा के मटेरियल कहा जाता है या इन्हें टेराकोटा कहा जाता है। तो हमको INDUS VALLEY CIVILISATION के मोहनजोदाड़ो से बहुत सारे टेराकोटा से बने हुए छोटे बड़े खिलौने मिले हैं। साथ ही साथ हमको मिली है बुल सील, पशुपति सील और थ्री सिलेंड्रिकल सील। तो कई तरीके की सील्स हमको मिली है। एक सील जिसके ऊपर बुल बना हुआ है, एक सील जिसके ऊपर याद है हमने पशुपति महादेव का इमेज देखा था वो बना हुआ है, और एक मिला है सिलेंड्रिकल सील जिसको हिंदी में बोलते हैं बेलन आकार। अगर आप हाथ में बेलन लें और उसके दोनों हत्थे काट दो तो वो कैसा होगा, सिलेंडर जैसा। वैसी सील हमको मिली है जो इंडिया की सील नहीं है, जो इंडिया के बाहर की सील मानी गई है। जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि फॉरेनर्स की सील यहां पर भी मिली है। तो ये सब हमें मोहनजोदाड़ो से मिला है।
मोहनजोदाड़ो के बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट साइट हड़प्पा आती है, जो प्रेजेंट डे पाकिस्तान के पंजाब प्रोविंस में सिचुएटेड है। यहाँ से हमको ग्रेनरीज मिली है। इंडस, अ, मोहनजोदाड़ो की तरह ही यहाँ पर भी हमको ग्रेनरीज मिली है। फर्क ये है कि मोहनजोदाड़ो में एक बहुत बड़ी ग्रेनरी मिली है, हड़प्पा में हमको छोटी-छोटी लेकिन एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई कई ग्रेनरीज मिली है। साथ ही साथ हड़प्पा से हमको, अ, एविडेंस मिलता है कॉफिन बरियल का। देखिए, अपने मृतकों का ये सम्मान करते थे, मरने पर लोगों को दफनाया भी जाता था INDUS VALLEY CIVILISATION में और जलाया भी जाता होगा। तो जो जला दिया गया उसके तो कोई एविडेंस मिल नहीं सकते, दफनाए हुए के एविडेंसेस मिलते हैं। तो हड़प्पा में हमको दिखाई देता है कि लोगों को ना सिर्फ दफनाया गया बल्कि प्रॉपर कॉफिन के अंदर दफनाया गया। और हमको मिलते हैं हड़प्पा से बहुत सारे आर्टिफैक्ट्स। आर्टिफैक्ट्स क्या होते हैं? इंसान के द्वारा बनाए गए कोई छोटे-मोटे औजार या खिलौने, इन्हें आर्टिफैक्ट्स कहते हैं। इंसान के द्वारा बनाई गई कोई भी छोटी या मीडियम साइज की कलाकृति को आर्टिफैक्ट्स कहते हैं। तो INDUS VALLEY CIVILISATION में तो बहुत सारे आर्टिफैक्ट्स मिले और हड़प्पा से भी बहुत सारे आर्टिफैक्ट्स मिले हैं। तीसरा है आमरी। आमरी प्रेजेंट डे पाकिस्तान के सिंध प्रोविंस में सिचुएटेड है, जहां से हमको एक बहुत इंपॉर्टेंट एविडेंस मिला है राइनो मॉर्टल रिमेन्स। राइनोसेरोस जिसको हम गेंडा कहते हैं, उसके रिमेन्स मिले हैं यहाँ से। इसका मतलब है कि उस इलाके के अंदर उस वक्त गेंडे भी पाए जाते थे। अब तो वाइल्ड लाइफ वहाँ पर बहुत कम बची है, लेकिन क्राइस्ट के जन्म के ढाई हज़ार साल पहले और आज से करीब 4600 इयर्स पहले वहाँ पर वाइल्ड लाइफ काफ़ी अबैंडेंस में थी और इसलिए हमको राइनो जैसे बड़े मैमल के एविडेंसेस भी INDUS VALLEY CIVILISATION के इस शहर से मिलते हैं। इसके बाद में हम देखते हैं अपना अगला शहर जो कि बनवाली है। बनवाली इंडिया के हरियाणा में सिचुएटेड है और बनवाली से हमको मिलता है टेराकोटा का बना हुआ एक प्लो। टेराकोटा हम जान चुके हैं कि क्या होता है। प्लो यानी कि हल, यानी कि एक हल जैसा बना हुआ है, खिलौने जैसा है वो, पर टेराकोटा का बना हुआ है। तो ये इंडिकेट करता है कि उस इलाके में खेती बड़े स्तर पे होती होगी। तो टेराकोटा का प्लो हमको बनवाली से मिलता है। फिर उसके बाद आता है चहुंदड़ो। चहुंदड़ो पाकिस्तान, प्रेजेंट डे पाकिस्तान के सिंध प्रोविंस में सिचुएटेड है, जहां से हमको लिपस्टिक के एविडेंसेस मिलते हैं, यानी कि, अ, इंडियंस मेकअप वगैरह करने में बहुत शुरू से ही इंटरेस्टेड होते थे और लिपस्टिक वगैरह तब भी यूज़ की जाती थी। लेकिन चहुंदड़ो के बारे में एक और इम्पॉर्टेंट बात जानने लायक है कि this is the only site without a citadel.
सारे बड़े शहरों में यही एक ऐसा बड़ा शहर, बड़ा टाउन मिला है जिसमें हमें कोई सिटाडेल नहीं मिला है, जिसकी हमने बात करी थी कि वहाँ से पूरे टाउन के ऊपर निगरानी रखी जा सकती थी, ऐसा सिटाडेल हमको चहुंदड़ों से नहीं मिला है। सूरकोटड़ा जो कि प्रेजेंट डे इंडिया के गुजरात में सिचुएटेड है, यहाँ से हमको मिले हैं mortal remains of a horse. एक घोड़े के मॉर्टल रिमेन्स मिले। वैसे INDUS VALLEY CIVILISATION में कहीं और से हमको, अ, घोड़े के रिमेन्स तो नहीं मिलते हैं, तो इसीलिए ये कंक्लूड किया जाता है कि INDUS VALLEY CIVILISATION के लोग घोड़ों का यूज नहीं करते थे या बहुत ही कम करते थे, नेग्लिजिबल करते थे। लेकिन सूरकोटड़ा ये इंडिकेट करता है कि ऐसा नहीं था कि ये लोग घोड़ों को जानते नहीं थे, क्योंकि यहाँ से हमको मॉर्टल रिमेन्स ऑफ बोन्स मिले हैं। साथ ही साथ सिनौली जो कि, अ, रिसेंट ईयर्स में एक बहुत बड़ा, अ, रिविलेशन जैसा बन के आया है इंडिया के अंदर, प्रेजेंट डे इंडिया के अंदर वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में ये एक साइट है जहाँ से हमको, अ, अमेजिंगली बहुत सारे, अ, बरियल्स के इंडिकेशन मिले, एविडेंसेस मिले हैं। दरअसल 2005 या 6 की ये बात है, कुछ किसान जो खेती कर रहे थे तो खेती के प्रोसेस में ही उनको कुछ ऐसी चीज़ें हाथ लगी जिससे उनको लगा कि यार यहाँ नीचे कुछ दबा हुआ हो सकता है। उसके बाद archaeological survey department of India ने लगातार यहाँ पर एक्सकेवेशंस करने शुरू किए और हर बार उन्हें कोई नई चीज़ मिलती थी। लेकिन सिनौली जाना जाता है एक बहुत ही लार्ज बरियल साइट में जहाँ पर 100 से ज़्यादा लोगों को दफनाया गया है। साथ ही साथ यहाँ से हमको बहुत सारे टेराकोटा के टॉयज मिलते हैं और हमको यहाँ से मिलता है एक बहुत बड़ा चैरियट जो भी टेराकोटा का ही बना हुआ है, और ये इंडिकेट करता है कि एक टेर-, ये चैरियट है। चैरियट यानी चे-, चैरियट का मतलब होता है रथ, एक बड़ा रथ जिसको कई घोड़े शायद खींचते होंगे। तो यहाँ से ये इंडिकेशन आता है कि शायद घोड़ों का ये यूज़ करते थे। सूरकोटड़ा से भी ये इंडिकेशन आता है, लेकिन प्राइमरीली यही माना जाता है कि INDUS VALLEY CIVILISATION के लोग घोड़ों का यूज़ नहीं करते थे। लेकिन नए नए रिविलेशन लगातार नई इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं हमको INDUS VALLEY CIVILISATION के बारे में। इसके बाद हम बात करते हैं रंगपुर की। रंगपुर एक इंपॉर्टेंट साइट था जो प्रेजेंट डे गुजरात में सिचुएटेड है और यहाँ से हमको मिला है एक डॉकयार्ड का एविडेंस जो again international trade, foreign trade को सपोर्ट करता है। इसके बाद हम बात करते हैं मेहरगढ़ की, जो प्रेजेंट डे पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रोविंस में सिचुएटेड है और मेहरगढ़ से हमको मिलता है अर्लीस्ट एविडेंस ऑफ एग्रीकल्चर। मेहरगढ़ को एक नियोलिथिक साइट भी माना जाता है जहाँ से एग्रीकल्चर की शुरुआत हुई थी। हमने देखा था कि नियोलिथिक एज वो एज था जब सेटल्ड लाइफ शुरू, शुरू हुई थी और एग्रीकल्चर की शुरुआत हुई थी। तो ये प्रेजेंट डे पाकिस्तान के बलूचिस्तान में इस एग्रीकल्चर की शुरुआत हुई थी और ये धीरे-धीरे पूरे इंडस के बेल्ट में फैल गया और शायद INDUS VALLEY CIVILISATION की शुरुआत यहीं से हुई थी। उसके बाद हम बात करते हैं राखी गढ़ी की, जो कि हरियाणा में सिचुएटेड है।
राखी गढ़ी से हमको टेराकोटा के टॉयज मिलते हैं। टेराकोटा अब हम जानते हैं क्या होता है। साथ ही साथ हमको पॉटरीज मिलते हैं यहाँ से। पॉटरीज जिसको हिंदी में बोलते हैं मृद भांड, यानी मिट्टी के बने हुए बहुत सारे बर्तन। उसके बाद बात करते हैं लोथल की। लोथल एक बहुत इंपॉर्टेंट साइट है जो गुजरात में सिचुएटेड है। यहाँ से हमको एक बहुत बड़े डॉकयार्ड का एविडेंस मिलता है जो अगेन इंडिकेटर है बड़े लेवल पर फॉरेन ट्रेड का। और फिर हम बात करते हैं कालीबंगा की, जो कि प्रेजेंट डे इंडिया के राजस्थान में सिचुएटेड है, जहां से हमको बहुत सारी कमोडिटीज मिलती है। यहाँ से हमें चूड़ियां मिलती हैं काले रंग की, काले रंग की बहुत सारी चूड़ियां यहाँ से मिलती है। साथ ही साथ हमको यहाँ से मिलते हैं फायर ऑल्टर्स, जो हवन कुंड या यज्ञ की वेदियों की हमने बात करी थी, वो भी हमको कालीबंगा में मिलते हैं। साथ ही साथ हमको यहाँ पे मिलती है पॉटरीज, यानी कि तरह-तरह के मृद भांड, मिट्टी के बने हुए बर्तन, और हमको यहाँ से मिलते हैं बोन्स ऑफ कैमल, यानी कि ऊंट की हड्डियां। तो ये सारे इंपॉर्टेंट टाउन्स हैं और ये सारे इंपॉर्टेंट टाउन्स से मिली हुई अलग-अलग कमोडिटीज हैं जो आप या, जो आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि डायरेक्टली इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। हालांकि आगे की हमारी क्लासेस में और question answer, question discussion sessions के अंदर प्रीवियस पेपर्स के क्वेश्चंस को डिस्कस करने के दौरान हम इन कॉन्सेप्ट्स और फैक्ट्स जो आज हमने डिस्कस किए उसके ऊपर किस तरह से क्वेश्चंस बन सकते हैं और आपको किस तरह से उसमें सही आंसर्स को मार्क करना है, ये हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। आज हम इतना ही करेंगे। I come to the end of my presentation. जय हिंद।